हेलो दोस्तों, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों आज हमारे साथ है अभिषेक जी, कैसे हैं आप?
बढ़िया।
और भाई अभिषेक जी हमारे साथ कहाँ से आए हैं?
मैं रीवा से आया हूँ।
जी अभिषेक जी हमारे पास में रीवा से आए हुए हैं। और भाई अभी हम लोग कहाँ पर हैं?
अभी हम भोपाल में हैं।
भाई हम लोग अभी भोपाल में हैं। और अभिषेक जी के पास में अभी लेटेस्ट कौन सी गाड़ी है भाई आपके पास?
महिंद्रा बोलेरो।
भाई आप देख सकते हैं हमारे पास में Mahindra Bolero B four variant एक बेस वेरिएंट गाड़ी है, जिसके अंदर सारी लेटेस्ट accessories अभी हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। पूरी गाड़ी को मॉडिफाई करेंगे। और इसके अंदर अभी हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं भाई नाइन इंच का Android system, speakers, floor laminations और बहुत सारी चीज़ें। तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। अभिषेक जी की गाड़ी के साथ में अभी पूरा मॉडिफिकेशन हम लोग करने वाले हैं और इसका सारा रिव्यू मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। दोस्तों जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, ये है हमारी लेटेस्ट 2021 मॉडल Mahindra Bolero B four variant गाड़ी है, जो कि एक बेस वेरिएंट गाड़ी है और इसके अंदर सारी लेटेस्ट accessories इंस्टॉल करके इसे टॉप वेरिएंट में कन्वर्ट करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इस गाड़ी की कुछ accessories के बारे में बताऊंगा, उसके बाद में इसका इंस्टॉलेशन। तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। चलिए अब इस गाड़ी के अंदर सब में पहले इंस्टॉल करेंगे भाई पावर विंडो सेंट्रल लॉकिंग। और यहाँ आप देखेंगे हमारे पास में G double nine torque company का एकदम लेटेस्ट पावर विंडो है, जिसमें आपको कंपनी वन ईयर की वारंटी देती है। फोर डोर्स पावर विंडो है और इसके अंदर चार मोटर आपको और मिलेगी। तो ये देखिए फ्रंट टू डोर्स के लिए दो कैची जिसे मोटर कहा जाता है और रियर टू डोर्स के लिए दो कैची। तो टोटल फोर पावर विंडोज़ हम लोग इसमें इंस्टॉल करेंगे। डोर के पैनल हम लोग ने यहाँ से निकाल ली है और इसके अंदर वन बाय वन सारा इंस्टॉलेशन करने वाले। यहाँ आप देखेंगे तो इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल होगा भाई बारह इंच का JBL का बेस ट्यूब, साथ में इसमें नाइन इंच के दो स्पीकर्स लगाएंगे JBL के और फ्रंट साइड में चार इंच के दो स्पीकर्स लगाएंगे। तो टोटल चार स्पीकर एक बेस ट्यूब। और बेस ट्यूब को पावर देने के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे JBL का एम्पलीफायर। इस गाड़ी के अंदर सीट कवर्स ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुके हैं और करने वाले इस गाड़ी के अंदर फ्लोर लैमिनेशन, तो गाड़ी के इंटीरियर से मैचिंग करता हुआ बीच कलर का इसमें डालेंगे फ्लोर लैमिनेशन। अभी देख सकते हैं जो नीचे का कारपेट एरिया काफ़ी गंदा है, तो उसकी प्रोटेक्शन के लिए फ्लोर लैमिनेशन डालेंगे। आप यहाँ देख पाएंगे ये हमारा मैनुअल विंडो है जिसे कन्वर्ट करके पावर विंडो में कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए अभी आप इस तरीके से इस्तेमाल करना होता है आपको, लेकिन जब पावर विंडो हो जाएगा तो इसमें बटन के थ्रू आप विंडो को अप डाउन कर पाएंगे। तो सभी डोर्स के पैनल्स को ओपन कर लिया गया है। हर एक डोर में पहले सेंटर लॉकिंग की वायरिंग डाली जाएगी, फिर पावर विंडो की वायरिंग डाली जाएगी और उसके बाद उसका इंस्टॉलेशन किया जाएगा। कारपेट एरिया आप देखेंगे काफ़ी गंदा दिया गया है आपको बोलेरो गाड़ी के अंदर, तो इसके अंदर फ्लोर लैमिनेशन हम लोग डालने वाले हैं। और यहाँ देखेंगे इस गाड़ी के अंदर आपको नहीं मिलता है म्यूजिक सिस्टम, तो नाइन इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम भी इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल होने वाला है और बहुत सारी चीज़ें। तो वीडियो को आप आगे तक देखिएगा, फुल इंस्टॉलेशन आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है।
यहाँ आप देख पाएंगे ये जो हमारी गाड़ी है, तो सब में पहले हम लोग बात करेंगे इस गाड़ी के म्यूज़िक सिस्टम के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास में दो प्लेयर हैं, एक है निपॉन कंपनी का नाइन इंच का Android store system, two plus sixteen G B variant है ये, यहाँ पर देख सकते हैं two plus sixteen G B का आपको वेरिएंट मिल जाता है। निपॉन की आपको ऑल इंडिया ब्रांडिंग मिल जाती है। और दूसरा जो सिस्टम है हमन कंपनी का एक क्लासिक सीरीज़ है, two plus sixteen G B ये वेरिएंट है। तो इन दोनों में से जो भी हमको बेस्ट लगेगा वो हम लोग इसके अंदर डालेंगे, तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। फॉग लैम्प हम लोग यहाँ पर विंडा कंपनी के डालने वाले हैं और इसके अंदर एलईडी लाइट डालने वाले हैं फॉग लैम्प के अंदर, जिसमें व्हाइट कलर का लाइट आपको देखने को मिलेगा। और 140 वाट के 4 इंच के स्पीकर फ्रंट साइड में इंस्टॉल करेंगे, जो हमें कंपनी का स्पेस मिलता है वहाँ पर 4 इंच के करेंगे फ्रंट साइड में। और रियर साइड में वुडन बॉक्स के अंदर इंस्टॉल करने वाले 500 वाट के JBL के दो स्पीकर्स। तो इस तरीके से आपकी गाड़ी के अंदर हो जाएगी भाई 4 स्पीकर्स इंस्टॉलेशन और एक बेस ट्यूब। तो ये सारा इंस्टॉलेशन आपको मिलने वाला है। JBL company के जो स्पीकर्स होते हैं काफ़ी शानदार होते हैं और उनका आउटपुट जो होता है भाई बहुत बढ़िया होता है। तो आप भी अपनी गाड़ी के अंदर JBL prefer करें। इसके अलावा हमारे पास में एकदम लेटेस्ट B6 वाला जो आपको मिलता है ग्राफिक्स वो भी अवेलेबल है, और ओल्ड वाला जो ग्राफिक्स आता है 2018 मॉडल वाला वो भी अवेलेबल है। तो कस्टमर की चॉइस के हिसाब से हम लोग वो ग्राफिक्स भी इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करेंगे, क्योंकि B4 variant में कंपनी आपको ग्राफिक्स नहीं देती है। यहाँ देखेंगे ऑटो लिंक कंपनी का ये है आपका भाई शार्क फिन एंटीना, और इसे भी हम लोग इसके अंदर इंस्टॉल करने वाले हैं बोलेरो गाड़ी के अंदर। तो ये सब कुछ आपको मिलने वाला है। साथ में आप देखेंगे जैज हॉर्न, मिंडा कंपनी का जो हॉर्न है काफ़ी बढ़िया है। बोलेरो गाड़ी का जो हॉर्न है वो काफ़ी लो आउटपुट देता है, तो उसमें हॉर्न भी हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सब में पहले यहाँ आप देखेंगे इस गाड़ी का जो क्रोम किट है ये कंपनी से लगा हुआ क्रोम किट है, आफ्टर मार्केट भी आपको क्रोम किट मिल जाता है। तो इसमें आप देखेंगे हेडलाइट का क्रोम आपको कंपनी ने दिया है, फ्रंट ग्रिल दिया गया है जिसमें क्रोम लेटर में आपको बोलेरो दिखा लिखा हुआ मिल जाता है। और यहाँ नीचे में आप देखेंगे तो ABS guard black and silver combination का, जो कि बहुत खूबसूरत लगता है भाई, आप चाहे तो इसे लगवा सकते हैं। और यहाँ देखिए अभी हमारे पास लेटेस्ट में जो आया है स्टॉक में, उसमें इन ABS guard के अंदर LED लगा हुआ भी मिल जाता है, तो वो आपको चाहिए तो वो भी हमारे पास में अवेलेबल है। यहाँ देखेंगे फॉग लैम्प के लिए यहाँ पर रिंग साइज टाइप का आपको दिया है क्रोम कंपनी के, इसके अंदर व्हील कैप लगे हैं सिल्वर कलर के, यदि आप चाहे तो मार्केट के अंदर ड्यूअल कलर वाले भी आपको मिल जाते हैं। बेहतरीन चीज़ जो इसके अंदर इंस्टॉल होने वाली है वो है जी डबल नाइन कंपनी का रिमोट सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम, जो कि फ्लिप की वाला होगा भाई, नॉर्मल नहीं, और तीन साल की वारंटी इस प्रोडक्ट पे आपको मिलेगी। ये देखिए पांच गन लगाएंगे इसके अंदर, पांचों डोर के अंदर पांच गन लगेंगी, इसका रिले मिलेगा। और समय अच्छी बात है भाई, ये जो है रिमोट फ्लिप की वाला है, तो एकदम टॉप वेरिएंट गाड़ी के जैसा आपको इतना कूल लुक वाला फ्लिप की रिमोट भी इस सेंटर लॉकिंग के अंदर मिल जाएगा। तो इसका इंस्टॉलेशन भी हम लोग अभी स्टार्ट करने वाले हैं। तो चारों डोर्स में और पीछे वाला एक डोर में पाँच गन इसमें इंस्टॉल करेंगे और सेंटर लॉकिंग आपको फिलिप की वाला इस जी डबल नाइन कंपनी का मिलेगा। तो बॉक्स के अंदर आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं, तीन साल की वारंटी भी मिलती है और यदि आपको ये चाहिए तो बिल्कुल भाई कांटेक्ट कर सकते हैं मुझसे। पावर विंडो की आपको बटनें दिखा दूं तो इसमें सारी वायरिंग किट दी गई है, पूरी वायरिंग किट नहीं डालेंगे इसके अंदर, कोई भी वायरिंग वगैरह कट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो ड्राइवर साइड का राइट वाला पोर्शन है तो यहाँ पर पूरी वायरिंग अंडरग्राउंड डाली जाएगी जिससे आपके वायर्स बाहर नहीं दिखेंगे। तो एक एक गेट को हम लोग कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर लगाएंगे गन जिससे आपका सेंट्रल लॉकिंग काम करेगा और नीचे में लगाएंगे अंदर में मोटर जो कि पावर विंडो की होगी। चलिए अभी इस क्रोम किट की बात करेंगे हम लोग इस गाड़ी के। तो यहाँ पर आप देखिए सभी डोर्स के हैंडल के क्रोम आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। यहाँ साइड मिरर क्रोम जो है उसका भी आपको मिल जाता है। इसके अलावा हम लोग बात करें तो आपको रियर साइड में जो वेंटिलेटर क्रोम है वो भी मिल जाता है। आफ्टर मार्केट का यदि आप क्रोम किट लेते हैं तो वो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ये देखिए बी फोर हमारी वेरिएंट है। मैं इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि देखिए कंपनी आपको रियर साइड का टेल लाइट है उसका क्रोम नहीं प्रोवाइड करती। इसके अलावा रियर साइड का जो डोर हैंडल है उसका क्रोम भी प्रोवाइड नहीं करती। तो आप चाहे तो आफ्टर मार्केट क्रोम इंस्टॉलेशन करवाइए तो ज़्यादा बेटर है। यहाँ देखें रियर साइड में जो इसका बम्पर गार्ड लगाया गया है महिंद्रा कंपनी का है, सिंगल पोल वाला है। आफ्टर मार्केट भी आपको मिल जाता है फाइव पोल में और थ्री पोल में, तो वो भी आप प्रेफर कर सकते हैं। क्रोम किट की बात करें तो स्टेपनी क्रोम आपको शोरूम से मिल जाता है, लेकिन यदि आप आफ्टर मार्केट लेंगे तो सारी accessories आपको क्रोम किट की एक पैक के अंदर मिल जाएगी। यहाँ देखेंगे ये तो रूफ रेल जो लगाया गया है एबीएस कंपनी का, एबीएस रूफ रेल है, इस क्लिप वाला है, प्रॉपर इंस्टॉलेशन हुआ है। जब भी गाड़ी का आप ब्रेक दबाएंगे तो ये एलईडी लाइट ऑन हो जाता है, इसे स्पॉइलर कहा जाता है। और देखिए मैचिंग है, जिस कलर कलर की आपकी गाड़ी सेम मैचिंग आपको ये मिल जाता है वाइट कलर का एबीएस स्पॉइलर जो कि इसके अंदर इंस्टॉल कर दिया गया है। रियर साइड से आप इसका लुक देखेंगे तो गाड़ी रियर साइड से बहुत प्यारी लग रही है। हमारा स्पॉइलर यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। रियर साइड में आपको क्रोम देखने को मिल जाएगा स्टेपनी के पास में, नीचे में गार्ड जो लगाया गया वो। रियर साइड में अभी इसके अंदर कैमरा भी इंस्टॉल करेंगे तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अभी गाड़ी का जो काम है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, तो वन बाय वन आपको सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यहाँ देखेंगे ऊपर में जो रूफ रेल लगाए गए हैं एबीएस क्वालिटी के ब्लैक कलर के। ब्लैक कलर का रूफ रेल बहुत स्पोर्टी लुक देता है। यदि आपको एक स्पोर्टी लुक में चाहिए तो ब्लैक कलर का लगवाइए, क्लासिक लुक चाहते हैं नॉर्मल तो आप वाइट कलर का भी लगवा सकते हैं। तो दोनों कलर का ये रूफ रेल मार्केट के अंदर अवेलेबल होता है। और यदि आपको चाहिए तो बिल्कुल भाई मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर इसका जो इंस्टॉलेशन है प्रॉपर हुआ है, थ्री एम टेप की टेप की मदद से इसको इंस्टॉल किया गया है। इसके अलावा देखेंगे तो ए बी एस क्वालिटी का है, आपको रेन वाइज़र मिल जाता है जिसे डोर वाइज़र भी कहा जाता है। ये डोर के पास में, विंडो के पास में इंस्टॉल होता है, तो ये भी यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया गया है। लुक आप खुद ही देख सकते हैं, फॉर बोलेरो इसके ऊपर लिखा हुआ आता है और प्रॉपर आपको ये मिल जाता है बोलेरो गाड़ी के लिए। तो इसका इंस्टॉलेशन हो गया। तो आप अभी देख सकते हैं जो एक्सटीरियर accessories है वो ऑलमोस्ट यहाँ पर इंस्टॉल कर दी गई है। अब बात करेंगे इस गाड़ी के इंटीरियर accessories की। तो यहाँ पर लगने वाला है भाई नाइन इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम। तो यहाँ पर फ्रेम लगाएंगे, फ्रेम के अंदर नाइन इंच का एंड्रॉयड लगाएंगे। तो वो सब कुछ आपको वीडियो में मिलने वाला है, तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। फुल इंस्टॉलेशन आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। चलिए आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ने के बाद में सब में पहले वायरिंग की बात करेंगे। तो देखिए बोनट ओपन कर लिया है, बैटरी से कनेक्शन दे रहे हैं, सारी वायरिंग नई डालेंगे इसके अंदर, कोई भी कंपनी की वायरिंग के साथ में छेड़खानी नहीं की जाएगी। सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम का जो बजर है वो यहाँ पर लगा दिया गया है। जब भी आप गाड़ी में लॉक अनलॉक करेंगे तो इस बजर से आपको उसका साउंड देखने को मिल जाएगा। और सब में अच्छी बात है कि रिवर्स गियर डालने पर भी आपको जो अलर्ट मिलता है वो इस सायरन की मदद से मिल जाएगा। सारी वायरिंग जो थी हमारी पावर विंडो की, सेंटर लॉकिंग की, वो यहाँ पर अंडरग्राउंड की जाएगी, जिससे आपको ये गाड़ी के अंदर दिखेगी नहीं। ये हमारा फ्रेम है कंपनी का बी फोर वाला, इस फ्रेम के अंदर लगाएंगे नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम और इसका इंस्टॉलेशन करेंगे। तो इसके लिए स्पीकर्स के वायर्स भी एकदम पूरे नए डालेंगे। यहाँ आप देखेंगे ये हमारा आ गया है भाई सेंटर लॉकिंग का वायर। देखिए वायर को भी अंडरग्राउंड किया है एकदम बढ़िया तरीके से, ताकि फिटिंग में कोई दिक्कत ना हो और आपको फ्यूचर में वायरिंग को लेके को, कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर पूरी वायरिंग अभी डाली जा रही है, जिससे आपका पावर विंडो काम करेगा, सेंटर लॉकिंग काम करेगा। तो सब में पहले वन बाय वन हम लोग बात करेंगे पावर विंडो की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जी डबल नाइन कंपनी का पावर विंडो, जिसकी बटन आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। प्रॉपर है, कपलर टू कपलर कनेक्शन होगा। वायरिंग हम लोग ने डाल दी है, सेंटर लॉकिंग डाल दी है और जो इसके अंदर मोटर है वो भी इंस्टॉल कर दी गई है। बात करेंगे म्यूजिक सिस्टम की, तो ये देखिए जे बी एल कंपनी का एम्पलीफायर भी हमारे पास में, जो हमारा बेस ट्यूब है उसको जो पावर मिलने वाली है इस जे बी एल के एम्पलीफायर से मिलेंगी। तो इसका कनेक्शन भी हम लोग करेंगे और कनेक्शन करने के लिए हमको चाहिए एम्प किट, उसका इंस्टॉलेशन अभी अभी हो रहा है। पीछे साइड में रखेंगे जे बी एल का बारह इंच का सब में बड़ा बेस ट्यूब, जो कि बहुत शानदार आउटपुट देता है। चलिए अब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ इसकी वायरिंग्स। तो ये देखिए ये जो वायर है रेड कलर वाला, इसे एम किट वायर कहा जाता है। ये आपके नाइन इंच के एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम के साथ कनेक्ट होता है और उसके बाद में आपके बेस ट्यूब के पास में इसका कनेक्शन जाता है। कनेक्शन जो होता है वो एम्पलीफायर के थ्रू बेस ट्यूब तक जाएगा। तो ये सारा कनेक्शन अभी यहाँ पर चल रहा है। यहाँ पर हम देखेंगे ये जो अंदर में आपको कैंची देखने को मिल रही है, जो मोटर होती है, ये पावर विंडो मोटर होती है, ये गेट के अंदर इंस्टॉल हो जाती है, उसके ऊपर ग्लास रखा जाता है और जो वायरिंग करते हैं उसके थ्रू मोटर ग्लास को ऊपर और नीचे करती है। तो इसी को ही कहा जाता है पावर विंडो। नीचे में आप देखेंगे सेंटर लॉकिंग के लिए हम लोगों ने गन लगा दी है। तो हर डोर को हम लोग इस तरीके से कंप्लीट करेंगे कि सब में पहले गन डालेंगे सेंटर लॉकिंग की और उसके बाद में इसमें डालेंगे मोटर पावर विंडो की और एक गेट को पूरा कंप्लीट करेंगे। तो वन बाय वन आपको सभी गेट के पावर विंडो और सेंटर लॉकिंग का इंस्टॉलेशन मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। अभी हम लोग बात करेंगे ड्राइवर साइड का जो डोर है वहाँ का। तो देखिए डोर जो पैनल है उसके लिए हमको बटन लगानी होती है। तो बटन लगाने के लिए यहाँ पर देखिए प्रॉपर मेजरमेंट भी आपको किट के अंदर मिलता है। तो ये फाइबर पार्ट को अभी हम लोग इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे, जिससे हमारा जो बटन है फोर बटन कंट्रोल बटन्स वो यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगी। तो मार्किंग यहाँ पर कर ली गई है, ईजिली यहाँ पर इसको इंस्टॉल करेंगे और जो हमारा ड्राइवर साइड का डोर है उसको कंप्लीट करेंगे। तो बात करेंगे ड्राइवर साइड की डोर की, तो यहाँ पर सेंटर लॉकिंग किट डाल दिया गया है। ड्राइवर साइड में गन जिसे कहते हैं वो लगा दी गई है, मोटर लगा दी गई है। अब आखिरी जो काम रह गया है वो पैनल के अंदर बटन लगानी है, तो उसका काम भी अभी यहाँ पर हो रहा है। इंस्टॉलेशन बहुत प्रॉपर होता है और जो हमारे इंजीनियर्स है भाई जो बहुत बढ़िया काम करते हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। प्रॉपर फिनिशिंग मिलेगी और वायरिंग के अंदर कोई छेड़खानी नहीं की जाएंगी, पूरी की पूरी वायरिंग जो है एकदम नई डाली जाएगी और प्रॉपर डाली जाएगी। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो प्लेट है यहाँ लग गया है और देखिए ये हमारा जो पैनल था यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। आप देख सकते हैं पावर विंडो की जो बटनें हैं प्रॉपर यहाँ पर लगा दी गई है, अंदर में मोटर लग गई है। तो ड्राइवर साइड का जो डोर है वो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब जैसे कि मैं बता रहा हूँ जो हमारे स्पीकर्स है उस स्पीकर्स के लिए एकदम बेहतरीन क्वालिटी के जो वायर्स होते हैं जिसमें कभी आपको दिक्कत नहीं जाएंगी, वो पूरा का पूरा बंडल आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी ओपन करके हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। और जब भी आप डलवाए तो एक बढ़िया वायरिंग किट ज़रूर डलाए स्पीकर्स के लिए, ताकि फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ देख पाएंगे चार इंच का जो JBL का स्पीकर है मैंने आपको बताया था, यहाँ पर ओपन कर लिया है और ये दो स्पीकर छोटे वाले सामने लगेंगे और इसका वायरिंग कनेक्शन हम लोग देखिए करने वाले हैं। तो यहाँ पर ये देखिए नीचे में छोटा सा आपको होल दिया गया है, यहाँ पर लगेंगे भाई चार इंच के JBL के स्पीकर्स और वुडन बॉक्स के अंदर नौ इंच के डालने वाले हैं। चलिए वापस आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो अब रियर साइड का राइट डोर है, जो रियर साइड का ड्राइवर के पीछे वाला जो डोर है उसका इंस्टॉलेशन आप करने वाले हैं। तो इस डोर को अभी हम लोग खोलेंगे, खोलने के बाद में इसमें डालेंगे गन सेंटर लॉकिंग की, फिर डालेंगे इसके अंदर कैची जिसे पावर विंडो मोटर कहा जाता है, और इस डोर को भी कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से चारों डोर जो होते हैं उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे और वो पावर विंडो सेंटर लॉकिंग है वो आपका यहाँ पर इस तरीके से इंस्टॉल होगा। तो आप देख सकते हैं रियर साइड का जो डोर है उसका यहाँ पर काम अभी चालू हो गया है। हमारा फ्रंट साइड का जो डोर है वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अभी आपको रियर साइड का जो डोर है उसका इंस्टॉलेशन मैं बताता हूँ। तो ये देखिए पॉलीथीन जो है कंपनी की, इसको थोड़ा निकालना होता है और निकालने के बाद में देखिए ये जो इस दो चार स्क्रू है इसे ओपन करना होता है। ओपन करने के बाद में जो हमारी मैनुअल कैची है जो कंपनी ने आपको दी थी वो बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकालने के बाद में ये देखिए हमारी जो पावर विंडो वाली कैंची जिसे कहते हैं, ऑटोमेटिक वाली, वो इसके अंदर डाल दी जाती है और इससे क्या होता है, आपका जो पावर विंडो वो वर्क करने लगता है। तो सिंपल इंस्टॉलेशन है, आप इसको ईजिली इंस्टॉल करवा सकते हैं, बस वायरिंग का थोड़ा आपको देखना रहता है। तो यहाँ पर देखिए ये पुरानी वाली कैंची थी और ये है भाई नई वाली कैंची जो कि अभी यहाँ पर इंस्टॉल हो रही है। तो ये पुरानी वाली कैंची हम लोग ने बाहर निकाल ली और पावर विंडो वाली कैंची यहाँ पर डाल दी है। कैंची वर्ड नॉर्मली बोला जाता है लेकिन इसे मोटर कहा जाता है, पावर विंडो मोटर। यहाँ आप देख सकते हैं इस ये जो मोटर है इसको अंदर डाल दिया है और ये जो होल है इसकी इसे मैचिंग करके यहाँ पर स्क्रू से इसको टाइट कर दिया जाएगा। ध्यान रखने वाली बात ये होती है कि ये जो मोटर है इसके ऊपर में जो प्लेट रहती है उसके ऊपर में ग्लास आना चाहिए, क्योंकि ये मोटर अप डाउन होगी तभी ग्लास ऊपर और नीचे जाएगा। तो ये सारा काम अभी हम लोगों ने यहाँ पर कर लिया है। पावर विंडो का काम इसमें अभी ऑलमोस्ट हो चुका है और यहाँ पर होगा भाई हमारा गन। तो ये जो हमारी सेंट्रल लॉकिंग की गन होती हैं, जो एक तरीके की मोटर होती है लॉक अनलॉक करने के लिए उसे लगाना होता है, तो वो वहाँ पर यहाँ पर इंस्टॉल किया जाएगा। सिंगल सिंगल बटन आपको सभी तीन डोर्स में मिलेंगे और ड्राइवर साइड के पास की जो बटन है वो फोर कंट्रोल बटन्स आपको मिलेंगे जो जो कि आप वहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं सेंटर लॉकिंग, ये देखिए गन जो मैं आपको बोला था यहाँ पर ये गन का इंस्टॉलेशन भी हो गया। तो इसी तरीके से गाड़ी के जो चारों डोर है, चारों डोर की बात कर रहा हूँ भाई, चारों के डोर इस तरीके से कंप्लीट हो गए। देखिए सेंटर लॉकिंग के लिए जो रॉड रहती है, इस रॉड को इससे अटैच करना होता है ताकि जब भी गन चले, मतलब मोटर चले इस सेंटर लॉकिंग, तो वो आपका डोर है उसे लॉक और अनलॉक कर सके। तो ये एक क्लिप होती है, इस क्लिप की मदद से इस दोनों रॉड को ज्वाइन किया जाता है और ज्वाइन करने के बाद में सारी वायरिंग करने के बाद में आपका जो सेंट्रल लॉकिंग है वो वर्क करने लगता है। तो बिल्कुल भाई आप भी अपनी Mahindra Bolero B four variant के लिए बेस वेरिएंट और अपनी मनपसंद की सारी accessories आफ्टर मार्केट डाल लीजिए भाई। B four B six optional गाड़ी लेने पर आपको एक से डेढ़ लाख रुपए ज़्यादा देना रहता है। बी फोर वेरिएंट लेने पर आपको अपनी पसंद की accessories मिल जाती हैं और आपका एक लाख रुपए भी बच जाता है। तो भाई बिल्कुल मेरा सजेशन यही है, बेस वेरिएंट लीजिए और सारी accessories मार्केट से डलवा लीजिए। अभी आप देखेंगे कपला टू कपला कनेक्शन किया गया है भाई, कहीं पर भी वायरिंग की कटिंग नहीं की गई है, पूरी वायरिंग नहीं डाली गई है। तो यहाँ देखिए हमारा जो सेंट्रल लॉक है यहाँ पर वर्क करने लगा। ये जो हमारा फ्लिप की रिमोट है, ये देखिए लॉक अनलॉक करने पे ये मोटर वर्क करने लगी है। तो इसी तरीके से सेंट्रल लॉकिंग वर्क करता है और जो पावर विंडो है वो जैसा कि मैंने आपको बताया उसके लिए भी इस तरीके से मोटर का इंस्टॉलेशन किया जाता है। तो भाई अभी दो डोर्स के मैंने आपको बता दिए हैं, बाकी दो डोर्स का इंस्टॉलेशन भी सेम एज it is ऐसा ही होगा। और आपको यदि देखना है कि पूरा वायरिंग कैसी होती है, पावर विंडो कैसे लगाया जाता है, तो वो वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ पावर विंडो के लिए स्पेशली, तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। अभी यह देखिए हमारा जो विंडो जैसे कि मैंने बताया था अंदर मोटर लगने के बाद में ये यहाँ पर वर्क करने लगी है। तो इसी तरीके से हमारे जो बाकी के जो डोर्स हैं वो कंप्लीट हो गए। तो देखिए अभी ये डोर का भी मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो सिंगल डोर की जो बटन है उसके लिए भी यहाँ पर मार्किंग की गई है और मार्किंग करने के बाद में यहाँ पर आपकी बटन लग जाएंगी और बटन लगने के बाद आपका हो जाएगा भाई कंप्लीट पावर विंडो का सेटअप। तो ये प्रॉपर चीज़ वन बाय वन यहाँ पर की जा रही है और ये बहुत बढ़िया चीज़ है भाई। इसमें वन ईयर की वारंटी आपको दी जाती है पावर विंडो के अंदर। यदि कभी भी कोई ख़राबी आए तो बिल्कुल कंपनी आप इसको इसको रिप्लेस करके दे देती है, आपको चेंज करके दे देती है, तो बिल्कुल ईजिली आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए ड्राइवर साइड का जो रिवर्स पीछे वाला जो गेट है, रियर राइट साइड गेट जिसे कहा जाता है, वो यहाँ पर हो चुका है कंप्लीट। हमारा जो पैनल निकाला था वो भी लगा दिया गया है, सेंटर लॉकिंग गन लग चुकी है और ये सिंगल बटन जो पावर विंडो की वो भी यहाँ पर इंस्टॉल हो चुकी है। तो सेम एज it is इसी तरीके से लेफ्ट साइड के दोनों डोर्स के अंदर इंस्टॉलेशन किया जाएगा। तो वो मैं आपको अभी इस वीडियो में नहीं बताने वाला हूँ, वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो रहा है। तो इसी तरीके से भाई दोनों चारों डोर्स में पावर विंडो और सेंटर लॉकिंग का इंस्टॉलेशन होगा। और इसके अलावा जो हमारा रियर साइड का जो डोर है पीछे वाला, उसमें भी गन लगेंगी भाई, तो वो भी आप देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ने के बाद आपको नेक्स्ट चीज़ बताता हूँ। दोस्तों अब हम लोग गाड़ी के म्यूज़िक सिस्टम की बात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा नाइन इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम है उसे इंस्टॉल करने के लिए फ्रेम की ज़रूरत होती है। तो फ्रेम हमारे पास में है ऑलरेडी। फ्रेम के अंदर इंस्टॉल करेंगे भाई हमारा नाइन इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम। सब में पहले आपको मैं बताता हूँ निपॉन कंपनी का जो नाइन इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम है ये है, और ये नाइन इंच का Android system two plus sixteen G B का सपोर्ट आपको मिलता है। रियर साइड में जो फ्रेम है वो भी इसके अंदर लगा दिया गया है। तो ये दोनों फ्रेम और सिस्टम की ज़रूरत होती है लगाने के लिए। तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी हम लोगों ने ये इस तरीके से इंस्टॉल होगा और आपका जो डैशबोर्ड के पास में एरिया है सिस्टम का, वहाँ पर जाके इसका इंस्टॉलेशन होगा, तो वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो ये निपॉन कंपनी का है। वायरिंग देखिए सारे कपलर टू कपलर कनेक्शन करेंगे जिससे आपके कंपनी के वायरस वायर्स वगैरह कुछ फॉल्ट नहीं होंगे। और सब में अच्छी बात है बी फोर वेरिएंट गाड़ी के अंदर कंपनी आपको वायरिंग देती नहीं, तो सारी वायरिंग जो होगी एकदम नहीं डलती हैं, तो उसमें आपका सवाल ही नहीं उठता भाई वायर कटिंग होने का। यहाँ देखिए सारे जो सेंटर लॉकिंग के वायर्स यहाँ पर भी ओपन है, इसे हम लोग पहले अच्छी तरीके से टेस्ट कर लेंगे, देन उसके बाद में इसको भी अंडरग्राउंड कर देंगे। तो यहाँ पर अभी हम लोग जो देखने वाले हैं वो निपॉन कंपनी का एंड्रॉयड सिस्टम है। इसके अंदर आपको जीपीएस भी दिया जाता है, सारे कपलस वायर दिए जाते हैं, एक एक्सटर्नल माइक भी दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको एक बॉक्स के अंदर मिल जाती है जो कि निपॉन कंपनी आपको प्रोवाइड करती है। चलिए अभी यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन होगा, इंस्टॉलेशन के बाद मैं आपको बताऊँगा। अभी इस गाड़ी के अंदर भाई हम लोगों ने जो इंस्टॉल किया है वो है हमन कंपनी का, लेकिन टेस्टिंग के लिए मैं आपको यहाँ पर बता दूँ ये है निपॉन कंपनी का नाइन इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम, जिसका डिस्प्ले आपको काफ़ी खूबसूरत देखने को मिलता है। वन ईयर की वारंटी कंपनी आपको प्रोवाइड करती है और इसका जो आईपीएस डिस्प्ले बहुत शानदार है, एलईडी जो इसकी है बहुत शानदार है। तो यदि आप लगवाना चाहें तो इसे लगवा सकते हैं, लेकिन इस गाड़ी में कस्टमर की चॉइस का हम लोग लगाएंगे हमन कंपनी का two plus sixteen G B variant, तो वो आपको आखिरी में मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा।
चलिए यहाँ पर आप देखेंगे जो बाकी ये डोर्स है उसमें पावर विंडो का काम यहाँ पर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग यहाँ देखेंगे कैमरे, तो कैमरा क्रॉसलिंक कंपनी का full H D night vision LED camera इसके अंदर इंस्टॉल करने वाले हैं। आप देख सकते हैं फुल एच डी कैमरा है, एल ई डीज लगी हुई रहती है। नाइट में यदि आप रिवर्स गियर लगाते हैं तो उसकी एल ई डी ऑन हो जाती है। तो ये इस जगह पर इंस्टॉल होने वाला है और इसका कनेक्शन हमारा हमन कंपनी के जो एंड्रॉयड जो सिस्टम है उसके साथ में देने वाले हैं। तो वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा भाई। ये कैमरा बहुत खूबसूरत है भाई और काफ़ी अच्छा भी है। देखिए यहाँ पर होल करके यहाँ पर एक कैमरा का इंस्टॉलेशन हम लोग ने कर दिया है। इसका कनेक्शन एंड्रॉयड सिस्टम के साथ में देंगे और जब भी आप गाड़ी का रिवर्स गियर डालेंगे ये कैमरा ऑन हो जाएगा। अब इंटीरियर क्या है बात करेंगे तो देखिए गाड़ी का जो कारपेट एरिया होता है बोलेरो गाड़ी का बहुत ख़राब होता है, डस्टिंग की बहुत प्रॉब्लम आती है। तो उसके सॉल्यूशन के लिए हम लोग यहाँ पर डालेंगे फ्लोर लैमिनेशन। फ्लोर लैमिनेशन का जो कलर होगा बेज कलर का होगा, ब्लैक कलर का भी अवेलेबल होता है। तो ये आपकी चॉइस है आपको कौन किस कलर का डलवाना है अपनी गाड़ी के अंदर लैमिनेशन। तो देखिए कारपेट एरिया है, इस कारपेट एरिया के ऊपर में ही लैमिनेशन इंस्टॉल हो जाता है। तो पहले इस गाड़ी के अंदर जो कंपनी की पॉलीथीन लगी हुई है उसे निकालेंगे और उसके बाद में हमारा ये है लैमिनेशन। तो ब्लैक कलर बेज कलर आपको दो कलर में ये अवेलेबल होता है। तो अभी कस्टमर की चॉइस के हिसाब से बेज कलर का इंटीरियर से मैचिंग करता हुआ लेदर का फ्लोर लैमिनेशन इंस्टॉल किया जा रहा है। वाटर रेजिस्टेंट होता है, कभी भी धूल मिट्टी वगैरह आ जाए तो बिल्कुल गीले कपड़े से आप इसे साफ़ कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं जाएगी। और इसके ऊपर आप मैटिंग डलवा लीजिए तो काफ़ी बढ़िया है और अच्छा काम हो जाएगा। वायरिंग सारी अंडरग्राउंड कर दी गई है। और अभी देखिए इसके रियर साइड में है ना एक वेलको स्टिक होती है जो कि कंपनी के जो कारपेट एरिया है उस पर जाके चिपक जाती है। इन फ्यूचर आपको ऐसा लगता है कि हमें इसे निकालना है तो आप ईजिली इसे निकाल भी सकते हैं। तो रिमूवेबल ये होता है। हाँ, ये जो हमारा लैमिनेशन है ये आपको मिलता है फोर पीस वाला। फ्रंट साइड का एक पीस मिलेगा और रियर साइड के आपको तीन पीस मिलेंगे, तो टोटल चार पीस वाला ये लैमिनेशन है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। मार्केट के अंदर टू पीस वाले भी आते हैं, फोर पीस वाले भी आते हैं, तो डिपेंड करता है आपको कौन सा लगवाना है। यहाँ पर आप देखेंगे ये टोटल चार पीस मैंने आपको बता दिए, रियर साइड के तीन पीस और फ्रंट साइड का वन पीस। इंस्टॉलेशन करने के लिए सब में पहले जो अंदर गाड़ी के अंदर डस्ट वगैरह वैक्यूम क्लीनर से उसको साफ़ कर दिया गया है और उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे इसका इंस्टॉलेशन। तो ईजिली ये इस तरीके से भाई देखिए काफ़ी खूबसूरत लगता है इंस्टॉल होने के बाद में और आपके कारपेट एरिया को प्रोटेक्ट भी करके रख देता है। तो देखिए यहाँ पर इंस्टॉलेशन अभी हम लोग का चल रहा है। इंस्टॉलेशन होने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से ये इसका व्यू आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ आप देखिए हमारा जो लैमिनेशन है इंस्टॉल हो गया, फ्रंट साइड से लेकर रियर साइड तक ये पूरा कारपेट एरिया को कवर करता है। तो देखिए ये लैमिनेशन इंस्टॉल होने के बाद में अब आपका जो कारपेट एरिया है बोलेरो गाड़ी का वो एकदम सेफ हो चुका है। तो ईजिली भाई आप भी इस तरीके का लैमिनेशन अपनी गाड़ी के अंदर ज़रूर लगवाएं, इससे आपकी गाड़ी का जो कारपेट एरिया है वो हमेशा प्रोटेक्ट रहेगा और साथ में वाटर रेजिस्टेंट ही आपको मिल जाता है। बिल्कुल गीले कपड़े से आप इसे साफ भी कर सकते हैं इन फ्यूचर।
सारी वायरिंग अंडरग्राउंड कर दी गई है भाई। और अब हमारा जो नेक्स्ट काम है वो रियर साइड का जो लेमिनेशन वो बचा हुआ, वो भी मैं आपको बताता हूँ कि वो किस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए रियर साइड का जो लेमिनेशन है वो भी यहाँ पर इंस्टॉल हो गया है। तो फ्रंट साइड से लेकर रियर साइड तक पूरा का पूरा ये जो गाड़ी को कवर कर लेता है। तो आप भी अपनी गाड़ी के अंदर ये लेमिनेशन ज़रूर लगवाएं। दो कलर में ये मार्केट में अवेलेबल होता है, ब्लैक एंड बेज कलर। और यदि आपको ये चाहिए तो बिल्कुल भाई आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हम इसे आपको होम डिलीवर करवा देंगे। अब नेक्स्ट थिंग, कस्टमर की चॉइस है हमन कंपनी का क्लासिक सीरीज़ का नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम। तो ये हम लोग बोलेरो गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करने वाले परमानेंटली। तो आप देखेंगे हमन कंपनी काफ़ी बढ़िया कंपनी है, इसका जो डिस्प्ले होता है बहुत शानदार होता है। वन ईयर की इसमें आपको वारंटी मिलती है, मिरर लिंक का इसका सपोर्ट रहता है, नाइन इंच का डिस्प्ले है, two plus sixteen G B का इसका वेरिएंट है, विदाउट रिमोट आपको ये मिलता है और one zero eight zero P का इसके अंदर आपको सपोर्ट दिया है। इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा आप अटैच कर सकते हैं और यदि आपका स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल बटन्स लगाना है तो उसके साथ में भी इसका अटैचमेंट हो जाता है। फ्रेम हमारी नाइन इंच की है, हमन कंपनी की जो फ्रेम है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इस फ्रेम के अंदर इंस्टॉल करेंगे हमारा नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम, जो कि ये है हमन कंपनी का। और वायरिंग ऑलरेडी हम लोग डाल दिए, सारे स्पीकर्स जो इसके वायर्स डाल दिए गए हैं, कैमरा का वायर डाल दिया गया है, जीपीएस का वायर डाल दिया है, रेडियो का वायर डाल दिया है, तो सारे वायर्स इसके अंदर अंडरग्राउंड कर दिए गए हैं। अब हमको सिर्फ हमारा जो हमन कंपनी का एंड्रॉयड जो सिस्टम है उसका इंस्टॉलेशन यहाँ पर अभी करना है। तो यहाँ पर आपको प्रॉपर फिटिंग देखने को मिलेगी इस गाड़ी के अंदर। सारे वायर्स के जो है कपलर्स टू कपलर्स में कनेक्शन कर दिया गया है और इंस्टॉलेशन होने के बाद में इसकी चेकिंग करेंगे कि प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं, और उसके बाद में आपको इसका फुल स्पेसिफिकेशन भी बताने वाला हूँ कि किस तरीके से ये ऑन होने के बाद में आपको डिस्प्ले के अंदर मिलता है। तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा, फुल स्पेसिफिकेशन मैं आपको बताने वाला हूँ। ये हमारा बी फोर का फ्रेम है जिसके अंदर एसी विंड भी लगी हुई है। एसी विंड के नीचे में जो स्पेस दिख रहा है यहाँ पर इंस्टॉल होगा हमारा नाइन इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम। और भाई यदि आपको ये एंड्रॉयड सिस्टम चाहिए तो बिल्कुल आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर किया है। सारे वायर्स के कनेक्शन हो गए हैं और यहाँ पर आप देखिए सारे वायर्स को अंदर डालने के बाद में जो हमारा फ्रेम है नाइन इंच का वो यहाँ पर अब इंस्टॉल होने वाला है। और इंस्टॉल होने के बाद में आपको मैं बताऊंगा इसका फुल स्पेसिफिकेशन कि किस तरीके से नाइन इंच का हमन कंपनी का एंड्रॉयड सिस्टम वर्क करता है। देखिए सब में पहली बात जो आप लोगों के डाउट रहते हैं, एसी विंड में कोई प्रॉब्लम नहीं जाती, प्रॉपर एयर आपको फ्रंट साइड और रियर साइड तक मिलती है। इसके अलावा जो एसी के कंट्रोल्स बटन है उसमें भी यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं जाएगी। इस गाड़ी के अंदर जो सिगरेट लाइटर होता है वो यहाँ पर लगाया जा रहा है चार्जिंग के लिए। आपको मोबाइल फ़ोन चार्ज करना है तो यहाँ पर आप लगा के उसे चार्ज कर सकते हैं। बी फोर वेरिएंट में ये मिलता नहीं तो इसे हम लोग यहाँ पर इंस्टॉल कर चुके हैं। अब म्यूज़िक सिस्टम की बात करेंगे भाई, तो मैंने आपको बताया था चार इंच के दो स्पीकर सामने ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुके हैं। अब हमारे जो नाइन इंच के जे बी एल के स्पीकर्स है उससे हम लोग वुडन बॉक्स के अंदर इंस्टॉल करने वाले। तो सिंगल सिंगल के जो नौ इंच के बॉक्सेस है उसका इस्तेमाल करेंगे। देखिए ये नौ इंच का बॉक्स है, इसके अंदर स्पीकर इंस्टॉल हो जाएगा। तो दोनों ही स्पीकर आप सीट के नीचे डाल सकते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है, आप इस तरह का इंस्टॉलेशन करवा लीजिए तो पीछे में जो स्पेस की कमी आती है वो नहीं आएगी। ये दोनों स्पीकर सीटों के नीचे में आ जाएंगे और ईजिली आप इसका इस्तेमाल भी कर पाएंगे। यहाँ देखिए इंस्टॉलेशन करने के लिए सारे वायर जो कि मैंने आपको बताया था एकदम हाई क्वालिटी के जो वायर्स होते हैं उसका इस्तेमाल कर रहे हैं और ये वायर यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया गया है। और नाइन इंच के जो हमारा स्पीकर्स हैं, देखिए ये वायर्स यहाँ पर इंस्टॉल किए, पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्शन इसमें कर दिया गया है। नाइन इंच का स्पीकर यहाँ पर बॉक्स के अंदर इंस्टॉल हो गया है और इसकी जो फ्रेम भी है वो भी आपको कंपनी प्रोवाइड करती है, तो बिल्कुल ये फ्रेम भी यहाँ पर लगाया है और इसके ऊपर में हम लोग कवर लगा के इसे कंप्लीट कर देंगे। चलिए अब आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद में जो हमारा बेस ट्यूब है उसको कनेक्शन देने के लिए ये हमारा जे बी एल का एम्पलीफायर है। ये एम्पलीफायर जो है हम लोग फ्रंट साइड की लेफ्ट सीट के नीचे में इंस्टॉल करेंगे, तो सीट के नीचे आएगा तो कोई दिक्कत नहीं जाएगा, ईजिली इसका इंस्टॉलेशन हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन हो रहा है। वायरिंग आप देख सकते हैं, जो एम्पलीफायर किट है पावर के लिए बैटरी से इसका कनेक्शन दिया गया और यहाँ से फिर हमारा जो बेस ट्यूब है उसके लिए कनेक्शन जाएगा वो भी अंडरग्राउंड। तो रियर साइड में ये जे बी एल का बारह इंच का बेस ट्यूब है, बारह सौ वॉट का है, हाई पावर का है, यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया गया है। दोनों स्पीकर्स जो हमारे वो यहाँ पर इंस्टॉल कर दिए गए हैं, ये सीट के नीचे आ जाएंगे आपके। और वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा भाई, इसका जो साउंड है बहुत शानदार है। तो साउंड की क्वालिटी आपको वीडियो के एंड में मिलने वाली है। तो ये पूरा सेटअप हमारा इस गाड़ी के अंदर हो चुका है। म्यूज़िक सिस्टम से लेकर एंड्रॉयड सिस्टम से लेकर एक्सी एसेसरीज सब कुछ इस गाड़ी के अंदर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। तो इसका म्यूज़िक और साउंड टेस्ट मैं आपको वीडियो के एंड में देने वाला हूं, तो आखिरी में आपको इसकी साउंड की क्वालिटी का चेक मैं करवाने वाला हूं। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं जे बी एल का जो है यहाँ पर कनेक्शन ऑलरेडी कर दिया गया है, एम्पलीफायर से सारे वायर्स अंडरग्राउंड किए गए हैं। अब आपको एक नई चीज़ बताता हूँ, वो है इस गाड़ी का सेंटर लॉकिंग। तो देखिए सेंटर लॉकिंग यहाँ पर आपको क्लिक करने पे जो हमने बज़र दबाया है उसका साउंड भी आपको सुनने को मिलेगा। तो ये हमारे सेंटर लॉकिंग यहाँ पर वर्क कर रहा है, लॉक अनलॉक यहाँ पर होने लगा है, लाइटिंग भी प्रॉपर हो रही है। तो सेंटर लॉकिंग का काम यहाँ पर हमारा परफेक्ट हो गया है। अब आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ, जो पावर विंडो हम लोग लगाया है उसके अंदर ऑटो विंडो क्लोजर का ऑप्शन आपको मिलता है। तो देखिए इसके अंदर दो रील लगे हैं, ये मेरी रिमोट है और ये रिमोट है, इसको जैसे ही मैं लॉक करता हूँ तो ऑटोमेटिक सभी दो डोर्स के जो विंडो है वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगे। तो देखिए सारे के सारे जो विंडो अभी खुले हुए हैं और ये मेरे हाथ में रिमोट है। अब इस रिमोट को मैं जैसे ही लॉक करता हूँ, जैसे ही मैं इसे लॉक करूँगा यहाँ से, तो ऑटोमेटिकली जो विंडो है यहाँ की, अभी देखिए यहाँ पर ये खुली हुई है विंडो आपको जो देखने को मिल रही है, ये जो खुली विंडो है वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी। देखिए ये ऑटोमेटिकली एक पहली वाली बंद होगी, पीछे वाली भी बंद हो गई, इसके बाद में ये यहाँ की विंडो भी बंद हो गई और आखिरी में ये वाली विंडो भी बंद हो गई। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर ऑटो विंडो क्लोज़र भी आपको मिल जाता है पावर विंडो के साथ में। तो बेस्ट थिंग है, आप इसे इंस्टॉल जरूर करवाएं। आगे बढ़ेंगे, हमन कंपनी का जो 9 इंच का एंड्रॉयड सिस्टम है इंस्टॉल हो चुका है। स्पेसिफिकेशन आपको बताता हूँ। कैप्टिव टच है, जैसे ही आप टच पे क्लिक करते झट से ये रिस्पॉन्स दे देता है। इसके अंदर आपको गूगल मैप मिलता है, क्रोम मिल जाता है, हैंड्स फ्री कॉलिंग की फैसिलिटी मिल जाती है। आप देख सकते हैं, बढ़िया आप ब्लूटूथ से कनेक्ट कीजिए और बढ़िया इसके अंदर इस्तेमाल कीजिए। इनबिल्ट इसके अंदर आपको माइक मिल जाता है, तो यदि आपको फ़ोन कॉल आता है तो ईजिली आप बात भी कर सकते हैं गाड़ी चला चला चलाते चलाते। ड्रॉप करने पे आपको यहाँ पर वाईफाई, ब्लूटूथ सबका ऑप्शन मिल जाता है, वाइटनेस कम ज़्यादा करने का मिल जाता है ऑप्शन, रेडियो के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। इसके अलावा हम लोग बात करेंगे प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर के अंदर आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करके ईजिली इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नेटफ्लिक्स आपको यहाँ पर दिया गया है, साथ में फेसबुक, व्हाट्सएप, जो भी एप्लीकेशन आपको चाहिए वो आपको इसके अंदर मिल जाती हैं। मिरर लिंक की फैसिलिटी भी है, अपने मोबाइल फ़ोन को अटैच करके आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सिक्सटीन जी बी का स्टोरेज यहाँ पर दिया है, तो ये भी आपको फाइल के अंदर बारह जी बी का स्पेस आपको मिल जाता है। यूट्यूब इस पर आप चला सकते हैं ईजिली, अपने मोबाइल फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन कीजिए, वाईफाई के थ्रू इसमें इंटरनेट चलाकर आप यूट्यूब का इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी सेटिंग्स आपको मिल जाती हैं। तो जिस तरीके से आप अपना मोबाइल फ़ोन चलाते हैं एंड्रॉयड वाला, सेम एज it is उसी तरह इसे चला सकते हैं। डिफरेंस इतना रहता है कि इसके अंदर जो सेटिंग्स रहती हैं कार वाली भी ऑल इंक्लूड हो जाती हैं। अब हम लोग बात करेंगे इसके वीडियो क्वालिटी की। तो 1080p का फुल एचडी वीडियो सपोर्ट आपको मिल जाता है इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं वीडियो की क्वालिटी कितनी शानदार है। आप भी यूट्यूब में वीडियो देख सकते हैं, पेन ड्राइव की मदद से मूवीज़ देख सकते हैं, ऑनलाइन मूवी देख सकते हैं, सारी चीज़ें आपको इस एंड्रॉयड सिस्टम के अंदर मिल जाती हैं। देखिए स्प्लिट स्क्रीन का भी ऑप्शन दिया गया, ये देखिए वीडियो चल रहा है और वीडियो को आप अपने हिसाब से स्प्लिट कर सकते हैं। मतलब रिवर्स पार्किंग कैमरा किया तो वो भी डिस्प्ले में दिख जाएगा, आपको कुछ और एप्लीकेशन चलानी है तो वो भी चल जाएगी। तो सारा काम आपको इस हमन कंपनी के एंड्रॉयड में देखने को मिल जाती है। तो ये हुआ हमारा एंड्रॉयड। इसके अलावा जो रूफ पे येलो कलर का लाइट कंपनी से मिला है, काफ़ी ऑड लगता है, इसे चेंज करके वाइट वाला लाइट एलईडी वाला हम लोग यहाँ पर लगाएंगे, जिससे गाड़ी का जो इंटीरियर है और भी खूबसूरत हो जाएगा। तो यहाँ देखिए वाइट कलर का एलईडी हम लोगों ने इंस्टॉल कर दिया है। लुक वाइज बहुत बढ़िया है, ब्राइटनेस भी आपको ज़्यादा मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें आपको भाई आफ्टर मार्केट मिल जाती, वो भी कम दामों में। तो यदि आप एक बोलेरो गाड़ी लेना चाह रहे हैं और इसके अंदर अच्छी accessories अपने मनपसंद के डलवाना चाहते हैं तो ये ऑप्शन काफ़ी बढ़िया है।
B four variant गाड़ी लेकर आप फुल्ली accessories अपनी पसंद की आफ्टर मार्केट डलवा सकते हैं। और आपको कोई भी accessories बोलेरो गाड़ी से रिलेटेड चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको होम डिलीवर करवा दूंगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और जो इस गाड़ी के अंदर अभी हॉर्न की हम लोग ने बात की थी, ये देखो मिंडा कंपनी का हॉर्न है, काफ़ी दो हॉर्न मिलेंगे, दोनों हॉर्न यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे और इसकी जो साउंड की क्वालिटी वो बहुत शानदार होती है। देखिए अंदर में जो हमारा कंपनी वाला हॉर्न है उसे निकाल के दोनों हॉर्न का इंस्टॉलेशन होगा। तो चलिए अभी आप हेडफोन लगा लीजिए और सुन लिए जे बी एल कंपनी के म्यूज़िक सिस्टम का साउंड टेस्ट।
दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।